हेलो गाइज वाट्स अप तो गाइज आपका स्वागत है फार्मिंग सीमुलेटर 16 के 13 एपिसोड में तो गाइज जैसा कि आपने लाश्ट एपिसोड में देखा होगा कि हमारी टोटल पूरी फसल नहीं पकी थी सिर्फ एक ही खेत में फसल पकी थी तो हमने उसे ही काटा था लेकिन गाइज आज के एपिसोड में हम सभी फसल को काटने वाले हैं कि वाई सभी फसल हमारी पक चुकी है तो चलोगा जल्दी से काम जादा है हमारे पास और टाइम कम है तो चल्दी से इस एपिसोड को स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने भी तक इस पहले हम मक्य वाली फसल काटेंग वह ज्यादा बड़े वाले फार्म में है तो अगर आपको यहां तक वीडियों पसंद आ लिए तो वाई लाइक कर दो और अभी मैं जा रहा हूं से वाई यह वाला फार्म काफी बढ़ा है मेरा सरी फार्म फार्म नहीं वाई यहां फिल्ड के हैं तो भाई उनको भी अल्दी से काटना है तो यहां पर लग चुका है और भाई चोड़ के कुछ काट रहा है तना कि वात नहीं वाद मैं ले लेगा चलोगा तो सबसे पहले मैं लेता हूं आलू वाली मसीन यह गई कि इसको लगा देता हूं का माई अभी नाइट हो रही है और मैं रात से लग गया हूं काम में और यह वाला पग गया है हमारा अलू तो इस वाले में लगाते हैं तो पहले कि ज़्यों की इस वाले में काम होना स्टार्ट हो गया हां हो गया आप दूसरा वाला भी लिते यह बेदा और यहां गय कि इसको विधनने से मैं लगा देता हूं कि इस वाले खेट में वाले हैं तो उसके लिए थोड़ा वेट कर लो आप जब तक वाई इतना में पर अब तक मैं इनको काटूंगा अब तक वही पक जाए गए दिक्कत वाली कोई बात नहीं है और वो वाला देख लेता हूं वाई वो का तक मौचा वाई गीहूं की फसल भी करने वाले हैं लेकिन उसके लिए भी टाइम है पहले यह कर लें भाई दिन होने में भी टाइम है और जो अभी आप यह देख सकते हो और गाइज लास्ट एपिसोड में मैंने आपको कहा था कि फार्मिंग सिमूलीटर 18 की भी एपिसोड आने वाले है तो गाइज आप वो भी आने वाले हैं बता देता हूँ मैं आपको बस जल्दी आने वाले हैं उसके लिए थोड़ा वेट कर लो और गाइज आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो भी बंदे नए आ रहे हैं चैनल पर और बैल नोटिफिक्शन भी दवाना आप बिल्कुल मत बूलना और यहाँ पर गाइज हमारा सुबह होने को है भाई इसने यह छोड क्यों दिया हुँ भाई एक चीज तो मैं बूली रहा हूं यह गाटक्टर सुल दिसले के चलते हैं भाई टाइम कम है सम और वाई वर्क ज़्यादा है हमारे लिए तो हमने बहुत ही बड़े मार्जिन में भाई यहां पर फसल बूई थी और उसका रिजल्ट आज है भाई आज उसका रिजल्ट है और कोई बात नहीं हो जाएगा सब मैनेज कर लेंगे हम कर अगर टाए है कि उपार है कि कैज वाला फार्म काफी बड़ा है कि लिए पीछे वाले वाले आभी दिखाए ताओं मैं आपको मैं तो जितनी भी ज़गा आज आप को ये वसल पाई यलो यलो दिखाए रही है ना यह सब आपर यह मक्य की शो मिल के पास यह यह वाली यह और यह वाली यह मक्के की वसल इसमें चल रहा है यह आलू की और यह आलू की गाइज़ सब अभी हमारा वर्क उसमें है चल रहा है सब और मैं अठक गया कोई बात नहीं अठा लेता हूं तो यहां पर अभी मेरा वर्क कंप्लीट नहीं होगा अभी तो बॉट्टा है मैं अग्याइज एपिसोड लंबा होगा क्योंकि भाई मुझे मुझे एक वाई मेरे व्यूवर मेरे सब्सक्राइबर ने वाई सजेस्ट किया वाई एपिसोड थोड़े लॉंग बनाओ तो वाई आपको पता होगा कि वाई जो ट्वैल एपिसोड था उसको मैंने आपको पताया था बड़ा था एपिसोड वो अभी चलने देते हैं और यहां पर मैंस वाले ट्रेक्टर को लेके आता हूं अब फिल कौन सा और यह वाला फिल हो गया इसी ट्रेक्टर लेके जा रहा था मैं कि मुझे पहली मालूम पढ़ गया था भाई अभी अभी अभाई यह हो क्या रहा है अब बहुत दूर हो गया है कि वाई यहां पर आलू डलना स्टार्ट हो गए हैं इसमें कि कम्प्लिट हो गया आलू अपने यहां सब ट्रेक्टर को अटा लेता हूं हम में बहुत देर से खड़ा है और वाई वो भी फिल हो गया कम्प्लिट तो वहां पर भी जाना है मुझे आलू ले कलेक्ट करने हैं वहां से भी अज़ ट्रेक्टर मुझे एक और पर्चेस करके रखना चाहिए था यह इतनी पैसे नहीं है मेरे पास की मैं पर्चेस कर पाऊं अभी तो गाइज यहां पर यह वाले आलू भी फिल होने लगे हमारे और यह गाइज कम्प्लिट अभी मैं देख लेता हूं वाई कहीं वाई तो नहीं फिल हो गई पूरी हाँ गाइज फिल हो चुकी है तो पहले में यह आलू इस टोड़ कर आता हूं उसके बाद मैं उसको भी देखते हैं कि क्या हो सकता है कि जल्दी चलो यल्दी भाई जल्दी चलना है और यहां पर यह वाई यल्दी हो जाओ बहाँ पर बहुत ज़्यादा जरूरत है बाद डॉन्ट वरी आपका वाई सब कुछ कर लेगा बाई जल्दी चल ट्रैक्टर बहुत से लुए बस यही दिक्कत है बाई 44 की स्पिल बाई 18 लगाके है वैसे तो सही थी ओ भाई यानि की यह काम कंप्लीट होई गया है समझो बस कोई बात नहीं तो अगले वाले खेत में हम लगा देंगे इसको वाई कौन कितनी यार यलू है ठीक है जावाई इस टोई में डाल क्या ऐसे यहां पर लगातार वर कम चल रहा है अपना यह वाई उतर वाले दो खेत में पक गए भाई मेरी तो आज वाई लग गई वाट कंप्लीटली मुझे लगता है वाई मेरी तो लग गई आज वाट वाई इतना सारा वर करना है ना आज सच में आपको बता रहा हूं बहुत ज़बा दिक्कत हो जाने वाली है आज मुझे तो गाई यह वही टक्टर है इसको मैंने और दिया कि वाई इस ट्रूए में जाकर फिल कर किया कॉर्ण को और यह जा भी रहा है गाई मेरे खेल से लास्ट राउंड होना सी लेकिन नहीं वाई लास्ट राउंड हो भी कैसे सकता है नहीं कैसे हो सकता है अब भाई वो क्यों रुक गया अब यह रुका नहीं है रुका नहीं है वाई मैं गलत सोच रहा था भाई अगर इसकी टाइमिंग सही है तो यह पहले निकल जाएगा ट्रेक्टर के आने से निकल गया भाई तुझे कहीं नहीं जाना है उस वाली कंबाइनर मशीना काम कंप्रिट होगा तो जिलिस जागे हम दूसरे वाले कॉर्ण में लगा देते हैं उसको कि भाई वहां पहुत ज़रूरत है इसकी चलो भाई चलो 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 दर चलो इधर वाली कॉर्ण बहुत ही जादा सब्सक्राइब को कि अधिक थंबाना मसें का नाम धन्नो रखेगा को कि को बेवकूफ होगा उसका नाम धन्नो रखेगा और वो बेवकूफ मैं हूँ कि तो यह अभी भाई यह से छोड़ना जरूरी है क्या अधिक भाई यह गया भाई दोन अफिर हो चुक्यां कमप्लीटली चलो भाई ठीक है इस वारे ट्रक्टर को जाकर उस वाले ट्रक्टर को हां पर लगा देवाश्वाले खेट में कुई भाई वहां पर भी आलू पक चुके हैं हमारे चलो चलो भाई यल्दी चलो इस वाले खेट में लगा देतने हैं यहां पर पहुता जरूरत है तो गाइज काम स्टार्ट हो गया अपना चलो भाई इसको यल्दी से भर लेते हैं अधर तो मसीन चली रही है भाई चार्श टुए में डाल के आई से बस अटक गई ना कोई बात नहीं कोई बात नहीं अब इसे कंट्रोल मैं करूंगा यह तो यह वह वाले पेड़ रहे हैं उनको काटूंगा क्योंकि भाई वह भी काटना जरूरी है अधर आपका वह भी हैं ड्राइवर रहे हैं पट एक साथ अनकार नहीं कर सकता हूं मैं इसलिए भाई इसका और रावर का यूज़ करता हूं फिल हो गया फिल हो गया भाई कहा है भाई ट्रेक्टर इधर चल भाई इधर बहुत जरूरत है पेरी बहुत जादा वाली जरूरत है तर तो इधर पहले करेंगे वर इस्ट्रेम डाल के जल्दी आना है बे भाई इतना आगे क्यों नकल जाता है अब डाल करवाई डलना स्टार्ट तो हुआ क्या भाई हाँ चलो भाई डलना स्टार्ट हुआ है चलो भाई आपने क्लो स्टोरेज में मुझे मेरी बाई ड्यूटी समालने तो कि यह गई चलो है जल्दी यल्दी वर्क करेंगे भाई खच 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 अब जाओ जल्दी कर रहा हूं गया तो गैस यह वाला फिल्द कटने के बाद इस कंबाईनर मसिन का वर्क नहीं पर खटम होगा जल्दी से इसको काटते हैं और अपना दूस्ता आई कार ने देखना है मुझे आई फिरी बंदा नहीं हूं मैं बहुत जादा वार को चुका है पहरे से ही आई बहुत दूए याँ चलो भाई वो देखो तोनों फिल उचके हैं इसे पक्खडा करता हूं टेक्टर कहां ट्रेक्टर कहां है यह गया में भाई किधर जा रहा है चल इधर वाले पर चल पहले इसका पूरा इतना वी सामान है सभी यह से अरे भाई बहुत दूर खड़ा था हुआ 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 है आई दूसर्या भाई रात हो गई अभी तक मेरा काम समापत नहीं हुगा है को बात नहीं हो जाएगा हुआ भर गया भर गया भाई भर गया चलो भाई इस वाले को भी देखते हैं अरे यार इस वाले से भी आलू ले लेते हैं चलो भाई सही है इतना कॉंटेक्ट तो है कि आपने क्लो स्टोरेज में भाई चलो भाई इसको स्टोरेज में कर दिया हमने रफा दफा और भाई एक ट्रेक्ट अपने हाथ में लेने वाला हूं अम मैं कहां है भाई कहां है यह वाला है यह वाला है कि इसका लगवाग होई गया कंप्लीट आप दो भी तो वह साड़ी रह गया अभी एक फिल्ड और डला है वह मैं कितना काम करूंगा अज कोई बात नहीं करना तो है आई ऐसा करते हैं इस वाले फिल्ड को करते हैं कंप्लीट और इस वाले को करते हैं कंप्लीट रुक इदर आई यह हो गया कंप्लीट आगे चलते हैं और इसको भी कंप्लीट करते हैं यह भी हो गया कंप्लीट तो चलो गाइस इसको पहले इसमें डालते हैं तो भाई आप इसको मैं करता हूं जाके खड़ा कहां पर इसमें पर इसमें डालते हैं नहीं पर करना है खड़ा इसको तो कि दूसरा वार ट्रेक्टर लगातार अपना कारे कर रहा है कि करने देते हैं तो वाई अभी मैं क्या करने वाला हूं कि इस वाले को ट्रेक्टर को भाई अभाई अंधीर आओ कितना हो गया वाई आप कुछ दिखाई भी दे रहा है इसमें वह दिख रहा है लेकिन सायद आपको ना दिख रहा हो हुआ है अगा कि देट फॉर नेक्स डे के लिए हम करेंगे इन तर तक इसको तो कम्पिल्ट होने दें आई कितना टाम लगी आप इसमें कि अच्छा भाई अच्छा भाई लास्ट राउंड उसका ठीक है ठीक है क्या हो गया कम्प्लीट यस और क्या कर रहा हूं है हाँ यस हो गया वाई कम्प्लीट हाँ तो बस काई आज के एपिसोड में इतना ही अगर एपिसोड पसंद आए हो तो लाइक कर देना और चैनल को भी सबस्क्रा कर देना वाईज और बेल नोटिफिक्स नहीं दबा लेना और मैं मिलूंगा आपको इसी तरह के एक और ब्रेंड न्यू एपिसोड साथ तब तक के लिए बाई बाई